हे एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? मेरे चैनल पे आप लोगों का स्वागत है। तो आज बना रहे हैं एक ऐसी रेसिपी जो बहुत ही हेल्दी और टेस्टी भी है। तो एक आलू, बीन्स, गाजर और कॉर्न लिया है। तो आलू जो है वो बॉइल्ड आलू है, तो उसको मैंने छील के काट लिया था। और ये है daliya, आपको देख के ही पता चल गया होगा। तो ये मैंने डिनर के लिए मैं तैयार कर रही हूँ। आप इसको सुबह ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं। ये मैं तीन से चार आदमी के लिए बना रही हूँ। तो डेढ़ कप लिया है मैंने daliya. सबसे पहले सब्जी काटने के बाद daliya को दस मिनट धो करके अच्छे से इसको पानी में छोड़ देंगे। दस मिनट बाद फिर कुकिंग प्रोसेस शुरू करते हैं। मुझे याद ध्यान नहीं था, नहीं तो आप लोग सबसे पहले daliya को धो करके पानी में छोड़ दीजिए फूलने के लिए, तब सब्जी कटिंग कीजिए। जीरा चौथाई चम्मच, थोड़ा सा सरसों के दाने सरसों तेल में दिए हैं। आप लोग जो भी कुकिंग ऑयल पसंद करते हैं उसमें बनाइए। हींग चुटकी भर, क्योंकि ये मैं बिना प्याज लहसुन के हम बना रहे हैं तो हींग से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। यदि आप लोग प्याज लहसुन खाते हैं तो गाजर के पहले प्याज भून लीजिए। तो गाजर डालने के बाद मैंने एक मिनट भूना है इसको मीडियम आंच पे। उसके बाद इसी में बीन्स और कॉर्न दे देंगे, उसको भी एक मिनट भूनेंगे। क्योंकि ये सब ग्रीन वेजिटेबल है, इसको ज़्यादा भूनना नहीं, तुरंत ही पक जाता है। और इसके कलर को भी मेंटेन रखना है। नमक स्वादानुसार, सब्जी के हिसाब से। तो हम आप लोग को कह रहे थे कि Barley इतना ही फ़ायदेमंद होता है ना कि जब लोग बीमार भी पड़ते हैं तो इससे Barley का सूप दिया जाता है पीने के लिए। अभी भी आप किसी भी दुकान में पूछेंगे तो Barley का पाउडर आता है छोटे-छोटे डिब्बे में। तो अब आलू डाल देंगे, उसके साथ ही थोड़ा सा हल्दी, चौथाई चम्मच से थोड़ा कम, थोड़ा चौथाई चम्मच से थोड़ा सा कम जीरा पाउडर और धनिया पाउडर, जिससे टेस्ट अच्छा आ जाए। और ये बहुत ही, इसमें बहुत ही पोषक तत्व रहता है। आप लोग ज़रूर मेरे तरीके से बनाइए। सिंपल से daliya को क्या है ना, ग्रीन वेजिटेबल भी हो जाएगा, एक होल मील हो जाता है। तो कभी आप थके हों या रात में ज़्यादा बनाने का मन नहीं हो और अच्छा खाने का भी मन करे तो आप ये daliya आपके लिए हेल्दी ऑप्शन है, क्योंकि ये पचाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, लेता। और इसके जो गुण है ना, आप थोड़ा भी खाएँगे ना तो आपको पेट भरा भरा लगेगा। तो रात के डिनर में बनाइए, सुबह के नाश्ते में बनाइए। आप लोग वेट लॉस करना चाहते हैं तो सुबह के नाश्ते में भी खाइए, रात में भी खाइए। Daliya डालने के बाद भी एक से दो मिनट मैंने इसको स्लो पे भूना है, जिससे क्या है ना, जौ का और भी अच्छे से ये daliya भुनाने के बाद ना एक सोना सा खुशबू देता है, तो टेस्ट और बढ़ जाता है। तो देखिए कितना अच्छा कलर लग रहा है। और ये दोपहर का थोड़ा सा दाल बचा हुआ था, मूंग दाल, बिना छिलके वाले मूंग दाल, तो उसको डाल दिए, उसका भी यूज़ हो गया।
प्रोटीन भी हो गया, फाइबर भी हो गया, ग्रीन वेजिटेबल तो सब मिला करके। तो जितना daliya लिए है ना, उसका तीन गुना पानी, जैसे एक कप में आपको तीन कप पानी, तीन से चार कप पानी लगेगा, क्योंकि daliya क्या होता है ना, थोड़ा फैलता है पकने के बाद तो थिक होता है। तो कंसिस्टेंसी आप लोग अपने हिसाब से, मैं इसको थोड़ा थिक रखूँगी। तो दाल वाले बर्तन में पानी डाल के डाल दिए, फिर एक कप अलग से डाल दिए। तो देखिए लगभग ये होने पे है, कितना अच्छा कलर लग रहा है। तो रात के खाने में क्या होता है ना, या सुबह के नाश्ता में ज़्यादा तेल मसाला ये खाने का मन नहीं करता है। अब नमक स्वादानुसार देंगे, क्योंकि सब्जी के हिसाब से तो दिए हुए ही है। तो आप लोग इस तरीके से बनाइए। और यदि आप लोग वेट लॉस करना चाह रहे हैं या हेल्दी ऑप्शन चाह रहे हैं खाने का, तो आप इसको ज़रूर एक बार मेरे तरीके से बनाइए। इसमें लास्ट में जब खाने लगे तो ऊपर से थोड़ा सा नींबू का जूस डाल दीजिए। एक चम्मच मैंने घी डाला है और हाफ चम्मच इसमें नींबू का जूस। उसके बाद क्या है, आप इसको ऐसे ही सर्व कर सकते हैं। धनिया पत्ती है तो उसको काट करके ऊपर से स्प्रिंकल कीजिए। तो कैसी लगी मेरी रेसिपी? सिंपल है लेकिन टेस्ट बहुत ही औसम है। तो आप लोग ज़रूर बनाइएगा जौ का daliya। देखिए इस तरीके से गर्म में मैंने थिकनेस रखा है, तो थिकनेस आप लोग अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। कैसी लगी रेसिपी ज़रूर बताइएगा और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.